हेलो एवरीवन, कैसे हैं सभी लोग? आई होप आप सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम रिवाइज करने वाले हैं chemical effect of electric current वाला चैप्टर। Class 8 science का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है और आप में से बहुत सारे बच्चे चाहते हैं कि इस चैप्टर को मैं वाइट बोर्ड पर पढ़ूँ, क्योंकि पिछली बार मैंने इसको थोड़ा सा कंप्यूटर में पढ़ाया था तो बच्चों को वो थोड़ा समझ में कम आया था। बट उन्हीं सब चीज़ों को मैं देख कर के आपके जो डाउट थे उन्हीं सबको लेकर मैं यहाँ पर इस वीडियो को बनाने जा रहा हूँ और आपको समझाने वाला हूँ कि इस चैप्टर में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत आसान हैं, उन्हें हार्ड मत समझिए। So dear students, without wasting any time चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर सबसे पहले आता है chemical effect of electric current. देखिए, chemical effects of electric current मतलब कि इस चैप्टर में हमें electric current के द्वारा बनाए गए केमिकल इफेक्ट के बारे में पढ़ना है। यानी कि जो electric current होता है it can also generate chemical effect. क्या गिर गया भाई, मार कर गिर गया, गिरता रहता है, कोई बात नहीं। तो देखिए, जो electric current है डियर स्टूडेंट्स, ये केमिकल इफेक्ट्स को बनाता है। मतलब कि electric current जहाँ होगा वो केमिकल इफेक्ट क्रिएट कर सकता है। लेकिन केमिकल इफेक्ट क्रिएट करने के लिए कुछ स्पेशल चीज़ें हमें चाहिए होंगी, वो हम यहाँ पर समझने वाले हैं। लेकिन उससे पहले बहुत ही बेसिक बेसिक चीज़ें हैं वो आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहला आता है कंडक्टर। एक कंडक्टर क्या होता है? अभी तक आपने ये पढ़ा है कि जो सब्सटेंस इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है उसे कंडक्टर बोला जाता है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन कोई सब्सटेंस इलेक्ट्रिसिटी को क्यों कंडक्ट करता है? डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर जवाब आता है कि क्योंकि कुछ सब्सटेंसेस के पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। क्या होते हैं? Free electrons. इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? नेगेटिवली चार्ज्ड पार्टिकल्स होते हैं, बहुत ही छोटे-छोटे नेगेटिवली चार्ज्ड पार्टिकल्स होते हैं, उन्हें इलेक्ट्रॉन बोला जाता है। ठीक है, तो जिन ऑब्जेक्ट्स के पास या जिन सब्सटेंसेस के पास फ्री इलेक्ट्रॉन होंगे वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेंगे। ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, एंट्रेंस एग्जामिनेशन में पूछता है। अब ये मत पूछना कि इलेक्ट्रॉन में ऐसा क्या है कि करंट बन रहा है, उसकी तरफ जाने की ज़रूरत नहीं है। बस ये याद रखिए, जहां पर भी फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होगा वो सब्सटेंस एक कंडक्टर होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब कंडक्टर के बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, मैं चाहता हूं कि कमेंट सेक्शन में यहाँ पर कंडक्टर के एटलीस्ट 3 एग्जाम्पल्स लिख दीजिए, मुझे बहुत अच्छा लगेगा आपका कमेंट देखकर, मैं आपके कमेंट को एक हार्ट दे दूंगा। ओके, तो यहाँ पर देखिए इंसुलेटर, इंसुलेटर क्या होता है? इंसुलेटर ऐसे ऑब्जेक्ट होते हैं जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते। क्यों कंडक्ट नहीं करते? देखिए, क्योंकि इनके पास जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ये टाइटली बाउंड होते हैं, यानी कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं बंधे रहते हैं, वो खुले नहीं रहते। देखो यहाँ पर इनको थोड़ी सी आज़ादी क्या मिल गई, करंट बन गया। इलेक्ट्रॉन्स को आज़ादी मिलने से करंट बन गया। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स आज़ाद थे तो करंट बन रहा था, लेकिन इलेक्ट्रॉन्स को जब कैद कर लिया गया, बाउंड कर लिया गया, तो करंट नहीं बनेगा और ऐसे सब्सटेंसेस को हम इंसुलेटर कहेंगे। डियर स्टूडेंट्स, आपको एक काम और करना है कि इंसुलेटर के भी आपको एग्जाम्पल लिख देने हैं, तीन तीन एग्जाम्पल दोनों के लिख देने हैं। प्लीज वीडियो को पॉज कीजिए और दोनों के तीन तीन एग्जाम्पल लिख दीजिए। सो आई होप आपने लिख दिया होगा। अब नाउ हम यहाँ पर बात करते हैं करंट के बारे में कि भैया ये करंट क्या होता है।
आपने बहुत बार सुना होगा कि करंट फ्लो कर रहा है, इलेक्ट्रिक सर्किट होता है, उसमें करंट फ्लो करता है, लेकिन ये करंट क्या चीज़ होती है? सो यहाँ पर हमें करंट का कॉन्सेप्ट भी समझ लेना है। देखिए करंट क्या होता है, हमने सुना है ना कि कई जगह करंट फ्लो कर रहा है। देखो करंट दो तरह का होता है, एक इलेक्ट्रिक करंट होता है, एक वाटर करंट होता है, पानी का भी करंट होता है। करंट यानी कि बहाव, ठीक है। लेकिन हमें यहाँ पर पढ़ना है इलेक्ट्रिक करंट के बारे में बच्चों। तो इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है? करंट का मतलब इलेक्ट्रिक करंट। यहाँ पर देखो ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स मैंने आपको बताए थे ना, ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं डियर स्टूडेंट्स, जब ये किसी मान लो ये पॉइंट था, मान लीजिए मान लीजिए मान लीजिए ये एक पॉइंट है और एक पॉइंट ये है, जब ये इलेक्ट्रॉन्स घूम कर इस पॉइंट पे जाएंगे और वापस आ जाएंगे अपने पॉइंट पर जहां से इन्होंने चलना शुरू किया था। जब ये इलेक्ट्रॉन मान लो ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ये इलेक्ट्रॉन ए से बी पर गए और बी से वापस लौट कर ए पर आ गए, तो इस तरीका का जो फ्लो होता है डियर स्टूडेंट्स वो करंट को जनरेट करता है। यानी कि इलेक्ट्रॉन्स डियर स्टूडेंट्स जब फ्लो होते हैं किसी कंडक्टर के अंदर तो हम कहेंगे यहाँ पर करंट बन रहा है। ओके, और ये चीज़ हम सर्किट के अंदर देख लेते हैं। सर्किट में क्या होता है, सर्किट में हम बस यहाँ पर बीच में एक क्या लगा देते हैं, बैटरी लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं, एक बैटरी लगा देते हैं, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज और यहाँ पर भैया नेगेटिव चार्ज है ना। तो सर्किट ऐसे ही बनता है, उसमें पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज होता है, बैटरी की जरूरत पड़ जाती है। बैटरी क्या होता है, कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स होता है, ये चीज़ आपको पता है। करंट क्या होता है, flow of electrons in a conductor. एक कंडक्टर के अंदर जब इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो हो रहा होता है या फिर एक सर्किट के अंदर उन इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो होता है, एक डिफाइंड पाथ होता है जिसके अंदर फ्लो हो रहा है, यानी ए से बी पर और बी से वापस ए पर आ रहा है इलेक्ट्रॉन्स घूमकर, तो हम कहेंगे करंट यहाँ पर बनेगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ थी। अब कुछ बच्चे कहेंगे पता नहीं सर क्या करा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन बोल रहे हैं। इलेक्ट्रॉन बच्चों नेगेटिव चार्ज स्पीसीज होते हैं, नेगेटिव चार्ज पार्टिकल होता है, बस ये याद रखना है, इसके अलावा आपको कुछ याद नहीं रखना। तो जब इलेक्ट्रॉन मूव करता है तो करंट बनता है। ओके, समझ आई मेरी बात। अब यहाँ पर देखिए इफेक्ट ऑफ करंट, करंट के क्या क्या प्रभाव होते हैं, और इस चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है, chemical effect of electric current. लेकिन यहाँ पर हम कह रहे हैं प्रभाव, यानी कि केमिकल के अलावा यहाँ पर दो तरह के और प्रभाव होते हैं, उनके ऊपर इस चैप्टर में ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया है। यहाँ पर बस हमें chemical effect of electric current पढ़ना है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आता है heating effect of electric current, यानी कि करंट जब कभी फ्लो होगा, यानी कि जब कभी करंट फ्लो होगा तो वहाँ पर हीटिंग इफेक्ट देखने को मिलेगा। हीटिंग इफेक्ट यानी कि जिस कंडक्टर में करंट फ्लो होगा, यानी इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होंगे, वो कंडक्टर गर्म हो जाएगा, इसको हम कहेंगे heating effect of electric current. यहाँ पर देखिए when current flows in a conductor it generate heat, it generate heat. तो इसे, इसे क्या बोलेंगे, इससे बोलेंगे हम heating effect of electric current. समझ आई मेरी बात? देखो इसमें कुछ ऐसा बहुत समझने का नहीं है, इसको थोड़ा सा याद रख लो, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ लेता है कि करंट के कौन-कौन से इफेक्ट होते हैं, कौन-कौन से प्रभाव होते हैं। तीन प्रभाव होते हैं, कौन-कौन से बच्चों, heating effect of electric current. उसके बाद हम पढ़ रहे हैं magnetic effect of electric current. अब देखिए मैग्नेटिक इफेक्ट, मैग्नेटिक यानी कि मैग्नेट जैसा बिहेव करेगा कौन, इलेक्ट्रिक करंट। और इसका हम कैसे पता लगाएंगे, इसका पता लगाने के लिए क्या किया गया था डियर स्टूडेंट्स, एक साइंटिस्ट थे, अगर मैं गलत नहीं उनका नाम था हैंस क्रिश्चियन ऑयस्टर्ड, उनका नाम था। तो उन्होंने क्या करा था, वो जस्ट उन्होंने ऐसे मतलब एक्सपेरिमेंट नहीं किया था, एक्सीडेंटली उन्होंने क्या देखा था कि एक वायर था उसमें करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है, उन्हें पता था कि ये सर्किट कंप्लीट है, यहाँ पर वायर में करंट फ्लो हो रहा है।
उसी जगह पर एक कंपास रखा हुआ था, उसकी जो निडल थी वो डिफ्लेक्ट हो रही थी। डिफ्लेक्ट यानी कि इधर उधर उसकी सुई हिल रही थी। तो उन्होंने देखा कि यार जब मैं करंट फ्लो करवा रहा हूँ, जब मैं स्विच ऑन कर रहा हूँ, तो इस जो मैग्नेटिक ये निडल है या मैग्नेटिक जो होता है वो पिवोटेड निडल जिसे बोलते हैं, कंपास जो होता है, उसकी जो निडल है वो डिफ्लेक्शन शो कर रही थी। लेकिन जैसे ही वो बटन ऑफ कर देते हैं तो निडल में कोई डिफ्लेक्शन नहीं आता। तो उनको समझ आई ये बात कि जो electric current होता है वो मैग्नेटिक इफेक्ट भी शो करता है, यानी कि the compass needle show deflection. Compass needle deflection show करेगा। कब करेगा? When electric current is passed through it, जब इसके पास electric current को ले जाया जाएगा। मान लो ये हमारा सर्किट था ए और बी वाला, यहाँ पर मैं बीच में डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर इधर मैं कंपास रख देता हूँ, ये इसका नॉर्थ पोल है। जैसे ही हम इसे ऑन करेंगे, इस करंट को हम ऑन करेंगे, तो ये जो हमारी निडल है ये डिफ्लेक्शन शो करेगी, थोड़ा इधर जा सकती है, थोड़ा इधर जा सकती है, डिफ्लेक्शन शो करेगी कौन? कंपास निडल, ठीक है। अगर हम इसे ऑफ कर देंगे, अपना इस सर्किट को ऑफ कर देंगे, तो इसका डिफ्लेक्शन भी ऑफ हो जाएगा। तो हम यहाँ पर इस बात को समझ सकते हैं कि electric current से मैग्नेटिक इफेक्ट भी जनरेट होता है, ठीक है। अब यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट देखिए, very very important, chemical effect of electric current. कई बच्चे इस टॉपिक को बहुत ज़्यादा, मैं क्या बोलूँ कि <laughs> समझ नहीं पाते, पता नहीं क्यों, क्योंकि शायद उन्हें समझाने में टीचर की थोड़ी सी गलती होती है या फिर बच्चों की भी गलती होती है, फोकस नहीं करते क्लास में, तो कई रीज़न होते हैं, मैं उनके बारे में बात नहीं करूँगा। तो यहाँ पर देखिए बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, पहला है इलेक्ट्रोलाइट, फिर आयॉन्स, फिर इलेक्ट्रोड। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने जा रहा हूँ, आपको आगे काम आएंगी। प्लीज़ यहाँ इस वीडियो को बिल्कुल सीरियस होकर देख लो और यहाँ पर कमेंट करो अभी इस वीडियो के नीचे कि I am serious, ताकि मुझे पता चल सके कि तुमने इस वीडियो को यहाँ तक देखा है और तुम अभी सीरियस हो। प्लीज़ मैं आपके कमेंट का वेट कर रहा हूँ, जल्दी से वीडियो पॉज करिए और कमेंट कीजिए I am serious. तो डियर स्टूडेंट्स अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले देखो इलेक्ट्रोलाइट। इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है? देखो इलेक्ट्रोलाइट यानी कि एक ऐसा सॉल्यूशन। इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है? एक सॉल्यूशन होता है। सॉल्यूशन किससे मिलकर बना होता है? जैसे समझ सकते हो तुम, लिक्विड होता है, ठीक है। सॉल्यूशन मतलब लिक्विड होता है। ये एक ऐसा लिक्विड होता है डियर स्टूडेंट्स, या फिर एक ऐसा सॉल्यूशन होता है जिसमें इलेक्ट्रिसिटी को पास किया जा सकता है, यानी कि जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। It is a conductor of electricity. A solution which is a conductor of electricity is known as electrolyte, ठीक है। इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है? A solution that conduct electricity. एक ऐसा सॉल्यूशन जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करे उसे हम क्या बोलेंगे? इलेक्ट्रोलाइट बोलेंगे, ठीक है। और इलेक्ट्रोलाइट क्यों बनता है, इसके अंदर ऐसी क्या खासियत है कि ये इलेक्ट्रोलाइट बन जाता है, कि ये इलेक्ट्रॉन्स को फ्लो करवा देता है, कि इसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट किया जा सकता है, ऐसा इसमें क्या खास होता है? इसके अंदर ऐसा खास जो चीज़ होती है वो होती है आयॉन्स। बिना किसी आयॉन्स की मूवमेंट के या फिर बिना किसी आयन की प्रेजेंस के। आयन कौन कौन से होते हैं? एक होता है पॉजिटिव डियर स्टूडेंट्स और एक होता है नेगेटिव। दो तरह के आयन्स होते हैं, ठीक है। अगर एक सॉल्यूशन के अंदर आयन्स प्रेजेंट हैं तो वहां पर वो solution dear students electricity conduct करेगा और हम उसे कहेंगे क्या? एक इलेक्ट्रोलाइट। तो एक इलेक्ट्रोलाइट का बने रहने के लिए क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है? आयन्स की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है।
अब यहाँ पर आयोन्स क्या होते हैं? These are the charge particle. दो तरह के चार्ज पार्टिकल होते हैं, मैंने बताया, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। यहाँ पर पॉजिटिव का नाम होता है प्यारे बच्चों कैटायन, और नेगेटिव जो यहाँ पर चार्ज पार्टिकल है उसका नाम होता है एनायन। समझ में आई मेरी बात? ये याद करने वाली चीज़ है। पॉजिटिव को क्या बोलेंगे? कैटायन। नेगेटिव क्या बोलेंगे? एनायन। अब देखो कैटायन और एनायन कैसे याद रखोगे? पॉजिटिव यानी कि देखो पॉजिटिव कैट, कैट क्या होती है? पॉजिटिव होती है, बिल्ली हम सबको अच्छी लगती है, <laughs> ऐसे याद कर लो, कैट इज पॉजिटिव। तो एक याद कर लिया, कैटायन क्या है? पॉजिटिव, तो बच्चा वाला क्या हो गया? नेगेटिव हो गया। तो यहाँ पर एनायन क्या है? नेगेटिव है, ठीक है। और दूसरा तरीका क्या है एनायन को याद करने के लिए? देखो नेगेटिव में क्या आता है? एन आता है, और एनायन में क्या आता है? एन आता है, है ना। नेगेटिव एनायन, एनायन नेगेटिव, समझ रहे हो? एन पहले आ गया यहाँ पे, आगे एन यहाँ पे भी और यहाँ पे भी आगे है, तो नेगेटिव है, ठीक है। कर लेना याद जैसे याद करना है, बट मैंने बता दिया। अब यहाँ पर ये चीज़ समझ में आई कि कैटायन और एनायन होते हैं, ठीक है सर, हमें समझ आ चुका है। इसके अलावा यहाँ इस chemical effect of electric current को समझने से पहले हमें इलेक्ट्रोड के बारे में नॉलेज होनी चाहिए। अब इलेक्ट्रोड क्या होता है? इलेक्ट्रोड ऐसे रॉड होते हैं, रॉड यानी समझते हो ना, रॉड क्या होता है? इस तरह का स्ट्रक्चर, जैसे कि अगर मैं इसको मार्कर को कहूँ ऐसे रख दूँ इसको, तो मैं इसको कहूँगा रॉड है ये, ठीक है, rod, it is also a rod, तो ये रॉड होता है, ठीक है। तो कंडक्टिंग रॉड जो होती है डियर स्टूडेंट्स, उसे हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोड। अब देखिए कंडक्टिंग रॉड भी दो तरह की होती है, अभी मैं समझाऊंगा इस डायग्राम के थ्रू। अब मेरे प्यारे बच्चों मेरी बात ध्यान, ध्यान से सुनो, मैं क्या कह रहा हूँ। देखो इस अपैरेटस को हमने सेट किया है, सेट कैसे किया है? हमने सबसे पहले एक कंटेनर लिया है, कंटेनर में हमने यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट सोल्यूशन भर दिया। क्या भर दिया? इलेक्ट्रोलाइट, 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 इलेक्ट्रोलाइट हमने इस कंटेनर के अंदर भर दिया है। कुछ बच्चे कहेंगे, कुछ बच्चों का दिमाग चल रहा होगा कि सर ये इलेक्ट्रोलाइट कैसे बना दिया, यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव भी तो आप लिख सकते थे, चार्जेस बिल्कुल लिख सकते हैं, बट हमने इलेक्ट्रोलाइट बोल दिया कि भैया ये एक ऐसा सोल्यूशन है जिसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट किया जा सकता है, ठीक है, तो ये इलेक्ट्रोलाइट है। अब यहाँ पर मेरी बात ध्यान से सुनिए, हमने यहाँ पर दो रॉड डाल दी है इस इलेक्ट्रोलाइट के अंदर, और इस दो रॉड के ऊपर ये जो रॉड्स हैं डियर स्टूडेंट्स, ये हमने बनाई है मान लो कार्बन की है, these are the carbon rods. Rods कौन सी रॉड है? कार्बन रॉड्स, दोनों की दोनों सेम मटेरियल से बनी है, carbon rods, these are the carbon rods. अभी के लिए समझो, क्योंकि देखो इलेक्ट्रोड सेम मटेरियल से बने हो सकते हैं, दोनों इलेक्ट्रोड सेम मटेरियल से भी बने हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक इलेक्ट्रोड दूसरे मटेरियल का, एक इलेक्ट्रोड दूसरे मटेरियल का, कहने का मतलब एक इलेक्ट्रोड मान लो गोल्ड का है और एक इलेक्ट्रोड मान लो कॉपर का है, वो भी चल जाएगा। सेम इलेक्ट्रोड भी चल सकता है और जो डिफरेंट इलेक्ट्रोड्स है वो भी चल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, दोनों को लगा सकते हो। पर यहाँ पर इस केस में हमने क्या करा है, दोनों के दोनों कार्बन रॉड है, मतलब कार्बन से बने हुए हैं। इन दोनों के ऊपर यहाँ पर मैंने लगा दिया मेटल कैप। क्या लगा दिया? मेटल कैप दोनों के ऊपर। हम्म, मेटल कैप क्यों लगाई है? ताकि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट किया जा सके अच्छी तरह से, ठीक है। अब हमने क्या करा, यहाँ पर हमने लगा दी ऊपर एक बैटरी। क्या लगा दी? बैटरी। हम्म, समझ आ रही है क्या बोल रहा हूँ मैं? <laughs> आ रहा है समझ में, ठीक है। बैटरी लगा दी। अब यहाँ पर देखो बैटरी का एक होता है पॉजिटिव टर्मिनल, एक होता है नेगेटिव टर्मिनल। पॉजिटिव टर्मिनल से जिस इलेक्ट्रोड को, इसको हम क्या बोलेंगे? इलेक्ट्रोड। पॉजिटिव टर्मिनल से जिस इलेक्ट्रोड को कनेक्ट किया जाता है उसे बोला जाता है एनोड। क्या बोला जाता है? एनोड। याद रखना, पॉजिटिव टर्मिनल से जिस इलेक्ट्रोड को कनेक्ट किया जाएगा उसे क्या बोलेंगे बच्चों, एनोड। ये डिपेंड करता है कौन से टर्मिनल से आपने कनेक्ट करा है, आपकी क्लास के लिए यही इंपॉर्टेंट है। This is known as anode. ये टेंथ क्लास में भी आता है एनोड। और बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जिस इलेक्ट्रोड को कनेक्ट किया जाएगा उसे क्या बोलेंगे, कैथोड बोलेंगे। क्या बोलेंगे, कैथोड। क्या बोलेंगे, कैथोड। और इनके ऊपर कौन-कौन से चार्जेस होते हैं वो भी आपको पता होने चाहिए। मतलब ये है देखो कैथोड, ये वाला, ये कैथोड है, ये वाला मैंने एरो गलत बना दिया वहाँ पर, arrow should be right here, this is the cathode. Battery के नेगेटिव टर्मिनल से जिस इलेक्ट्रोड को कनेक्ट किया गया उसे क्या बोलते हैं, कैथोड। अब देखो यहाँ पर एक चीज़ देखो, मैंने कहा कि बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जिस इलेक्ट्रोड को कनेक्ट किया गया उसे एनोड बोला, तो एनोड के ऊपर कौन सा चार्ज आएगा, क्योंकि हमने इसको पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया है तो एनोड के ऊपर होगा बच्चों पॉजिटिव चार्ज। याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, एंट्रेंस एग्जाम में पूछता है। उसके बाद यहाँ पर हमने नेगेटिव टर्मिनल से जब इलेक्ट्रोड को कनेक्ट किया था तो हमने उसको क्या नाम रखा था, कैथोड रखा था। देखो कैथोड होता है, ऐसा मत समझना कि सर कैथोड कैटायन कहीं कैटायन और एनायन से कनेक्ट करने लग जाओ, ऐसा मत करना। बस बैटरी का जो बैटरी का जो यहाँ पर टर्मिनल है उसके साथ कनेक्ट करना है। तो बैटरी के जब नेगेटिव टर्मिनल से हमने इलेक्ट्रोड को कनेक्ट किया तो वो कौन सा है यहाँ पर, कैथोड है। क्योंकि हमने इसे नेगेटिव से कनेक्ट किया है तो कैथोड के पास कौन सा चार्ज है बच्चों, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज होगा। कौन सा चार्ज होगा, नेगेटिव, इसलिए कैथोड के पास कौन सा होता है, नेगेटिव। ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर हमने एनोड का कौन सा रहेगा बच्चों, पॉजिटिव, क्योंकि इसको हमने पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया है। क्लियर ये सब चीज़ बिल्कुल क्लियर हो गई। अब यहाँ इस इलेक्ट्रोलाइट में क्या होंगे, यहाँ पर कुछ होंगे, देखो पॉजिटिव के पास क्या है, यहाँ पर पॉजिटिव होंगे, यहाँ पर कुछ, ठीक है, और ये नेगेटिव वाले क्या है, यहाँ पर नेगेटिव होंगे, सॉरी एक सेकेंड, नेगेटिव होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर आयन्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो आई होप आपको समझ आया होगा पूरा अपैरेटस। यहाँ पर हमने एक कंटेनर लिया, कंटेनर का इलेक्ट्रोड डाल, इलेक्ट्रोलाइट डाल दी, इलेक्ट्रोलाइट में हमने इलेक्ट्रोड को डाल दिया। इलेक्ट्रोड एक यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर है, मेटल कैप्स जो हैं इस इलेक्ट्रोड से थोड़ा सा ऊपर है, मतलब कि जो इसका यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट का लेवल भरा हुआ था उससे थोड़ा सा ऊपर है, एयर में है, ठीक है। मेटल कैप लगा दिए और उसको बैटरी से कनेक्ट कर दिया। जो electrode positive terminal of battery से कनेक्टेड है उसको बोल दिया एनोड, और जो नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से कनेक्टेड है उसको क्या बोल दिया, कैथोड, ठीक है। क्लियर हुआ ये बात, बिल्कुल समझ में आया। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, एग्जाम में कई बार पूछ लेता है कि ऐसे तीन इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन बताओ जो chemical effect of electric current की वजह से देखी जाती है, या फिर what are the chemical effect of electric current. Chemical effect of electric current से क्या-क्या चीज़ें होती हैं, क्या-क्या प्रभाव पड़ते हैं, या फिर ये डायरेक्ट पूछता है कि write down the chemical effect of electric current, कि केमिकल इफेक्ट कौन-कौन से होते हैं। अब देखो यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन होती है, ये आपको याद रखना है। पर सबसे पहला पॉइंट आपको याद रखना है कि bubbles of gas may be formed near the electrode, यानी कि बबल्स, गैस के बबल्स भी इकट्ठा हो सकते हैं। यहाँ पर गैस के छोटे-छोटे बबल क्रिएट हो जाएंगे छोटे-छोटे इलेक्ट्रोड के पास, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, ठीक है।
फॉर एग्जाम्पल हाइड्रोजन का बबल क्रिएट हो सकता है, ऑक्सीजन गैस का बबल क्रिएट हो सकता है, कहाँ पर? इलेक्ट्रोड के पास, बिल्कुल नियर, ठीक है। दूसरा यहाँ पर पॉइंट आता है, deposit of metal may be seen on the electrode, मतलब कि एक इलेक्ट्रोड पे मेटल की कवरिंग चढ़ सकती है, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोप्लेटिंग बोलते हैं। उसके बारे में हम बात करने वाले हैं अभी, टेंशन मत लो। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग भी कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पर क्या बोल रहा है, एक मेटल का डिपोजिशन हो सकता है किसी एक इलेक्ट्रोड के ऊपर। मान लो ये वाला इलेक्ट्रोड उड़कर यहाँ पर आ जाए, उड़कर नहीं मतलब कि केमिकल रिएक्शंस के थ्रू यहाँ पर आ सकता है, अगर ये मेटल के रॉड होते तो। अभी हम बात करेंगे इलेक्ट्रोप्लेटिंग के, क्योंकि ये दूसरा पॉइंट इलेक्ट्रोप्लेटिंग के बारे में बात कर रहा है। थर्ड पॉइंट देखिए, change of colour of the solution, solution का कलर चेंज हो सकता है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन है बच्चों, ये आपको याद कर लेने हैं, कमेंट्स में अभी जाना है और तीनों के तीनों जो है यहाँ पर ऑब्जर्वेशन है आपको नोट डाउन कर देनी है, ताकि मैं समझ जाऊँ कि आपने इस चीज़ को याद कर लिया है। क्योंकि देखो एग्जाम में पूछता है, तो यहाँ पर कई बार इसे पूछ लेता है, तो प्लीज़ आप इसे नोट डाउन कर दीजिए, अपने कॉपी में नोट कर सकते हैं, जो नोट बना रहे हैं उसमें कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, whatever you want, but video को पॉज कीजिए और इनको नोट डाउन कर लीजिए कमेंट सेक्शन में, मुझे बहुत अच्छा लगेगा ये सब देखकर। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब हम आगे बढ़ते हैं और पढ़ लेते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग के बारे में। बाकी यहाँ पर तो कोई दिक्कत नहीं है ना, इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है, एक ऐसा सॉल्यूशन होता है जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। आयन्स क्या होते हैं, चार्ज पार्टिकल्स होते हैं, ये इलेक्ट्रोलाइट के अंदर प्रेजेंट होते हैं। पॉजिटिव जो चार्ज पार्टिकल होते हैं उसे बोलते हैं कैटायन, नेगेटिव जो चार्ज पार्टिकल वो होते हैं उनको बनता है एनायन, ठीक है। इलेक्ट्रोड क्या होता है, कंडक्टिंग रॉड होती है, मैंने समझा दिया। देखो यहाँ पर एनायन कैटायन की वजह से एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट निकल के आता है, जो बच्चों प्योर वाटर होता है, क्या वो कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का? नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि वो इसलिए नहीं होता बच्चों इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर, क्योंकि क्या होता है जो प्योर वाटर होता है उसमें कोई भी आयन्स प्रेजेंट नहीं होते। द लैक ऑफ आयन्स और the absence of ions makes it a poor conductor of electricity. वहीं पर अगर हम उसमें कुछ सॉल्ट वगैरह डाल देते हैं, मान लीजिए, मान लीजिए मैं आपको प्यार से समझा देता हूँ, ये मेरा, मैं इसको मिटा देता हूँ, आप एक बात ध्यान से सुनिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके बहुत काम आएगी, प्लीज़ इस वीडियो को यहाँ पर ध्यान से देखिए। मान लो यहाँ पर एक केस मैंने लिया, दो ग्लास लिए मैंने, ठीक है, glass A and glass B, this is the glass A, this is glass B. यहाँ मैंने क्या करा डियर स्टूडेंट्स, ये ग्लास ए है, ग्लास ए मैंने भर दिया पानी, and this is the pure water, this is pure water, pure water. और यहाँ पर भैया मैंने पानी डाल दिया, ये भी प्योर वाटर है, मान लो प्योर वाटर है। आप कहोगे सर दोनों प्योर वाटर हैं तो ए बी क्यों बोला, बट इस बी वाले में मैंने क्या करा, ऊपर से क्या डाल दिया, सॉल्ट डाल दिया बच्चों, क्या करा, सॉल्ट डाल दिया। सॉल्ट कौन सा डाला मैंने, डाला एन ए सी एल, कौन सा डाला, N A C L, N A यानी कि सोडियम, सी एल यानी क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड मैंने यहाँ पर डाल दिया। एक है यहाँ पर प्योर वाटर, तो प्योर वाटर तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करने से रहा, it will not conduct electricity due to the absence of ions. मैंने अभी आपको बताया था due to the absence of ions, ions नहीं है तो हम क्यों करें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट, हमारे पास कुछ है ही नहीं तो हम क्यों तुम्हारी हेल्प करें। लेकिन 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 सेकंड केस में बी वाले में हमने क्या करा, सॉल्ट डाल दिया। सॉल्ट कौन सा था, एन ए सी एल।
और मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस जनरेट हो जाते हैं। तो पॉजिटिव आयंस यहाँ पर कौन सा होगा? एन ए पॉजिटिव, यहाँ पर एक अलग सा आयन होगा और यहाँ पर कहीं सी एल नेगेटिव, ये जाकर वाटर में ब्रेक हो जाएगा, ऐसा आप समझ सकते हो अपनी सुविधा के लिए। तो एन ए पर कौन सा चार्ज आ गया? पॉजिटिव चार्ज आ गया। सी एल यहाँ पर कौन सा चार्ज लेकर आ गया? नेगेटिव चार्ज, यानी कि जो एन ए सी एल था ये N A positive and C L negative में जाकर ब्रेक हो गया। और यहाँ पर इनके ब्रेक होने की वजह से, क्योंकि एन ए के पास पॉजिटिव चार्ज है तो हम इसे क्या बोलेंगे बच्चों? इसे बोल देंगे कैटायन। और सी एल के पास कौन सा चार्ज है? नेगेटिव चार्ज है, तो इसे क्या बोलेंगे? एनायन। और मैंने क्या कहा था, इलेक्ट्रोलाइट को क्या चाहिए होता है इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कराने के लिए? आयन्स। तो यहाँ पर हमारे दोनों आयन्स क्या हैं? प्रेजेंट हैं। तो ये जो बी वाला है, क्योंकि हमने इसमें सॉल्ट डाल दिया, अब वो क्या करेगा? इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेगा। समझ आई मेरी बात? और वहीं पर जो टैप वाटर होता है, घर में जो पानी यूज़ होता है, वो प्योर वाटर नहीं होता। और कई बार प्योर वाटर को डिस्टिल वाटर भी कहा जाता है। दोनों की बात एक ही है, दोनों के दोनों में कोई भी आयन्स प्रेजेंट नहीं होते। वहीं पर जो घर पर जो पानी होता है, टैप वाटर जिसे बोलते हैं, उसके अंदर आयन्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। आई होप आपको ये वाला जो डाउट था, ये वाली जो चीज़ थी कि सॉल्ट डालने से क्यों इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है, मैंने बता दी। आयन्स प्रेजेंट हो जाते हैं भैया, पहले आयन्स नहीं थे प्योर में, लेकिन सॉल्ट डालने से क्या होगा, एन ए पॉजिटिव में टूट जाएगा, सी एल नेगेटिव में टूट जाएगा, दोनों के दोनों हमें आयन्स मिल जाएंगे, इसकी वजह से वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो जाएगी। गॉट इट, समझ आई मेरी बात? चलिए गाइस अब हम आगे बढ़ते हैं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग के बारे में समझ लेते हैं। बहुत हार्ड नहीं है, बहुत ईजी सा टॉपिक है। चलिए गाइस उसे खत्म कर लेते हैं। सो चलिए गाइस अब हम आगे बढ़ते हैं और इलेक्ट्रोप्लेटिंग का कंप्लीट कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए इलेक्ट्रोप्लेटिंग, इलेक्ट्रोप्लेटिंग यानी कि इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से हम एक मेटल को दूसरे मेटल के ऊपर चढ़ा देंगे, यानी कि उसके ऊपर कवरिंग करा देंगे, उसे बोलेंगे इलेक्ट्रोप्लेटिंग। ठीक है, जैसे आपने देखा होगा जो सिल्वर होता है उसके ऊपर अगर हम एक पतला सा गोल्ड की लेयर चढ़ा देते हैं तो देखने में ऐसा लगता है कि यार ये तो ज्वेलरी गोल्ड की है, बट एक्चुअल में वो सिल्वर होता है, है ना। इस तरीके की हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग करते हैं, यानी कि मान लीजिए कोई भी सब्सटेंस है उसके ऊपर हम दूसरे मेटल को चढ़ा देते हैं, कवरिंग करवा देते हैं। जैसे कि जो जिंक होता है उसका हम आयरन के ऊपर कवरिंग करा देते हैं ताकि उसमें रस्ट ना लगे। तो इसी सभी प्रोसेस को करने के लिए जो हमें प्रिंसिपल यूज करते हैं वो कौन सा करते हैं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। और इलेक्ट्रोप्लेटिंग बेस्ड किसके ऊपर है, किसके ऊपर वर्क करता है, ये करता है chemical effect of electric current. किसके ऊपर करता है, chemical effect of electric current. ये आपको याद रखना है, अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पर पता होना चाहिए कि chemical effect of electric current की एप्लीकेशन क्या है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग है। इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या है, इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से एक मेटल को दूसरे मेटल के ऊपर डिपॉजिट करवा दिया जाता है एज अ लेयर, एक लेयर की फॉर्म में, उसे बोलते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग। डेफिनेशन देख लीजिए, deposition of layer of a desired metal, यानी जिस मेटल को हम चाहते हैं कि वो उसके ऊपर जाकर कवर हो उसे बोलेंगे डिजायर्ड मेटल। डिजायर्ड मेटल को दूसरे मेटल के ऊपर कवरिंग करा दिया जाता है, उसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग। समझ आई मेरी बात? अब यहाँ एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए हम जिंक को, जिंक को आयरन के ऊपर चढ़ाना चाहते हैं, फिर उसकी इलेक्ट्रोप्लेटिंग करवाना चाहते हैं। मतलब जिंक को हम आयरन के ऊपर कोटिंग करवा देंगे, ठीक है, कोटिंग करा देंगे आयरन के ऊपर, किसकी, जिंक की। मतलब आयरन यहाँ पर है, इसके ऊपर मैं जिंक की कवरिंग लगा दूंगा ताकि इसमें जंग ना लगे, ठीक है। सो यहाँ पर हमने बेसिक सेटअप तैयार किया हुआ है, इसे ध्यान से देखिए। यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखो एक, एक जो इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए क्या क्या चीज़ चाहिए होती है, एनोड चाहिए होगा, कैथोड चाहिए होगा, इलेक्ट्रोलाइट चाहिए होगा, एक बैटरी हमें चाहिए होगी। चार चीज़ें चाहिए। कौन कौन सी चार चीज़ें चाहिए, देखो चार चीज़ें कौन कौन सी चाहिए। सबसे पहला यहाँ पर हमें इलेक्ट्रोड चाहिए। क्या चाहिए, इलेक्ट्रोड। इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड भी हमारे पास यहाँ पर कौन कौन से, एक एनोड होगा और एक कौन सा होगा बच्चों, कैथोड होगा, ठीक है। समझा रहा हूँ, प्लीज़ इसे ध्यान से देखना। दूसरा यहाँ पर हमें क्या चाहिए, इलेक्ट्रोलाइट चाहिए, इलेक्ट्रोलाइट चाहिए होगा। तीसरा हमें यहाँ पर क्या चाहिए, एक बैटरी चाहिए। क्या चाहिए होगा, बैटरी। तो यहाँ पर बेसिक तीन हमें यहाँ पर चीज़ें चाहिए और एक इसको कंडक्ट कराने के लिए यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट हो गया, वायर वगैरह चाहिए, वो सब देख लेना। तो यहाँ पर बेसिक तीन चीज़ें हैं, मैंने चार लिख दी, कोई बात नहीं, तीन है, ठीक है, तीन चीज़ें हैं, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोलाइट और यहाँ पर बैटरी, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें याद रखनी है और इनके बिना आप आगे बढ़ नहीं सकते। देखो बहुत सारे यूट्यूबर ने इस वीडियो को पढ़ाया हुआ है, टीचर्स ने पढ़ाया हुआ है, मुझे पता है, बट मुझे लगता है कि आपको थोड़ी सी चीज़ें इसके बारे में जाननी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए, the metal used for plating, जिस मेटल को हम इस्तेमाल करेंगे प्लेटिंग के लिए, वो हमेशा कहाँ पर प्रेजेंट होगा बच्चों, वो हमेशा एनोड पर प्रेजेंट होगा, एनोड पर प्रेजेंट होगा। इसका क्या रीज़न है कि एनोड पर हम उसे रखते हैं? जिस मटेरियल को हम चाहते हैं कि दूसरे के ऊपर जाके डिपॉजिट हो जाए, तो हम उस मटेरियल को कहाँ पर रखेंगे, एनोड पर रखेंगे। यानी कि हम चाहते हैं जिंक को आयरन के ऊपर चढ़ाना, तो जिंक कहाँ पर अटैच होगा, एनोड पर। जो जिंक का इलेक्ट्रोड है वो कहाँ पर होगा, वो होगा एनोड पर हमेशा। जिस भी मेटल को हम चाहते हैं कि दूसरे के ऊपर जाकर कोट हो जाए, डिजायर्ड जो हमारा मेटल होगा वो हमेशा कहाँ पर रखा जाएगा बच्चों, वो रखा जाएगा एनोड पर। इंपॉर्टेंट है, एंट्रेंस एग्जामिनेशन में पूछ सकता है और इसका क्वेश्चन का आंसर ना अच्छे अच्छे बच्चे नहीं दे पाते, तो ये ध्यान रखना इस बात को। तो एनोड पर रखा जाता है। और जिस मेटल को प्लेट होना है, जिस मेटल को प्लेट होना है यानी जिसके ऊपर कवरिंग चढ़नी है, वो कहाँ पर प्रेजेंट होगा बच्चों, वो प्रेजेंट होगा कैथोड पर। कहाँ पर, कैथोड पर। एनोड और कैथोड क्या है, एनोड वो पार्ट होता है या फिर वो इलेक्ट्रोड होता है। देखो यहाँ पर दो इलेक्ट्रोड है, एक बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है, उससे हम बोल देंगे बच्चों एनोड। क्या बोलेंगे, एनोड। जो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है उसे बोलेंगे एनोड। और जो बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है उसे हम क्या बोल देंगे, कैथोड बोल देंगे। क्या बोल देंगे, कैथोड बोल देंगे, है ना। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि जो इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन होता है वो कैसा होना चाहिए, इसका इंपॉर्टेंट चीज़ है, मतलब कि बिना इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन के आप इसे कर ही नहीं सकते। और वो इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन भी खास होना चाहिए, वो इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन दोस्त होना चाहिए इस एनोड का। कहने का मेरा मतलब है कि अगर हम चाहते हैं कि जिंक को आयरन के ऊपर चढ़ा दिया जाए, कवरिंग करा दी जाए, तो जो यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन होगा बच्चों वो किसका होगा, वो जिंक का दोस्त होना चाहिए, यानी कि Z N S O four होना चाहिए। कौन होना चाहिए, zinc sulphate, Z N S O four, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर क्या होना चाहिए, Z N S O four होना चाहिए।
इंपॉर्टेंट है। देखो जिंक का ही दोस्त होना चाहिए, जिस मटेरियल को हम चाहते हैं, डिजायर्ड जो मेटल है जो एनोड पर है उसका ही दोस्त होना चाहिए इस इलेक्ट्रोलाइट को। यानी कि अगर हम चाहते हैं जिंक आयरन के ऊपर चढ़ जाए तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रोलाइट हम लेंगे हमेशा वो लेंगे जेड एन एस ओ फोर, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या ले लेंगे, यहाँ पर ले लेंगे बच्चों Z N S O four, Z N S O four, ठीक है। ये चीज़ समझ आई, the electrolyte must be solution of a salt of the metal used at anode, मतलब कि जो मेटल हम एनोड पर यूज़ कर रहे हैं, एनोड पर क्या यूज़ कर रहे हैं, जिंक यूज़ कर रहे हैं, तो उसी का वो क्या होना चाहिए, सॉल्ट होना चाहिए। अब यहाँ पर सॉल्ट क्या है जिंक का, जेड एन एस ओ फोर है। मान लो यहाँ पर कॉपर होता तो कॉपर का सॉल्ट क्या होता, सी यू एस ओ फोर होता है ना। ये याद करने वाली चीज़ें हैं, Z N S O four, C U S O four, आगे हो जाएंगी याद, टेंशन मतलब। तो दो चीज़ समझ आई कि जिस मटेरियल को, जो हमारा डिजायर्ड मेटल है वो कहाँ पर होगा, एनोड पर होगा। जिसके ऊपर उसकी कवरिंग चढ़नी है वो कैथोड पर प्रेजेंट होगा, ऑब्वियस सी बात है। और जो इलेक्ट्रोलाइट हम यूज़ करेंगे वो सॉल्ट किसका होना चाहिए, एनोड का होना चाहिए, ये भी समझ आता है। अब यहाँ पर देखो क्या होगा, जब यहाँ पर बैटरी को ऑन कर दिया जाएगा, जब यहाँ पर एक डीसी बैटरी, डीसी बैटरी क्या होती है, जो हम बेसिक जो बैटरी यूज़ करते हैं बहुत सारे सेल्स लगाकर, वो डीसी बैटरी होती है, ठीक है। ऐसा मत समझना डीसी क्या बता दिया सर ने, वो डीसी बैटरी होती है जो हम नॉर्मल सेल्स यूज़ करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। तो हमने यहाँ पर क्या करा, जो सेल है इसको यहाँ पर स्विच मान लो, हमने इसको ऑन कर दिया, क्या कर दिया, ऑन कर दिया। इसको ऑन करने से क्या होगा बच्चों, जो ELECTRIC CURRENT है वो इस डायरेक्शन में भागेगा, ठीक है, इस डायरेक्शन में भागेगा ऐसे, और इस नेगेटिव के पास यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स आकर इकट्ठा हो जाएंगे बहुत सारे। तो इसकी वजह से देखो यहाँ पर एक रिएक्शन सेटअप होगा, केमिकल रिएक्शन होगा। आपको ये लिखना है कि the chemical reaction setups due to which, यहाँ पर क्या होगा, जो मेटल एनोड पर है, जो यहाँ पर ये एनोड पर मेटल है, यहाँ पर एनोड पर क्या है बच्चों, एनोड पर यहाँ पर है जिंक, ठीक है, यहाँ पर एनोड पर क्या है ये, ये दिस इज आवर जिंक, ठीक है। और यहाँ कैथोड पर क्या है बच्चों, कैथोड पर हमने क्या लगाना है, कैथोड पर हमारे पास यहाँ पर आयरन है, क्योंकि आयरन के ऊपर हमें जिंक की कोटिंग करनी है। यहाँ पर क्या है, आयरन है कैथोड पर। अब मेरे प्यारे बच्चों बात ध्यान से सुनना, क्या होगा यहाँ पर, यहाँ पर क्या होगा, जो ये जिंक है ना, ये जिंक ये धीरे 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 मूव करेगा इस कैथोड की तरफ, ठीक है, और यहाँ पर जिंक की एक लेयर जमा होना चालू हो जाएगी, और जो ये कैथोड है इसके ऊपर कंप्लीट एक लेयर जमा हो जाएगी। कैथोड के ऊपर क्या हुआ, जो हमने एनोड पर मेटल यूज़ किया था वो धीरे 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 अब कैथोड पर आ गया है और उसको कोट कर दिया है, कवर कर दिया है। इसी को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर जिसका हमें इलेक्ट्रोप्लेटिंग करना है, मतलब जो सब्सटेंस हमें चाहिए कि ये वहाँ पर जाके चला जाए, वो होगा एनोड पर, क्योंकि हमें यहाँ पर जिंक का यहाँ पर कोटिंग करनी थी इधर, तो हमने क्या करा, एनोड पर ले, क्या ले लिया, जिंक ले लिया, ले लिया। और भैया जिस सब्सटेंस के ऊपर हमें काम करवाना है वो हमेशा कैथोड के ऊपर प्रेजेंट होगा। मान लो यहाँ पर मैं चाहता कि यहाँ पर जिंक की जगह क्रोमियम होता, क्रोमियम, ठीक है, तो क्रोमियम का यहाँ पर सॉल्यूशन ले लेते हैं हम कुछ, जो भी इसका होता।
तो क्रोमियम का सॉल्यूशन हम लेते हैं तो क्रोमियम कहाँ पर होता? एनोड पर होता। तो जिस सब्सटेंस को, देखो इंपॉर्टेंट चीज़ कहाँ बता रहा हूँ यहाँ पर, इंपॉर्टेंट चीज़ ये बता रहा हूँ कि जिस सब्सटेंस को हम दूसरे सब्सटेंस के ऊपर कोट करना चाहते हैं वो एनोड पर होगा, ठीक है। मतलब कि जिंक को चढ़ाना है तो जिंक एनोड पर होगा, और जिसके ऊपर चढ़ना है, जिसके ऊपर कोटिंग होनी है, वो हमेशा कैथोड पर होगा। प्लीज़ ये चीज़ें मुझे लगता है याद हो गई होगी सब बच्चों को, और ये इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ठीक है। जैसे ही बैटरी ऑन होगी तो एनोड पर जो मेटल था, डिपॉजिट था, एनोड पर जो मेटल था ये डिपॉजिट हो जाएगा कैथोड के पास। ये इसका पूरा फंडा है, प्रिंसिपल है। समझ में आया, क्लियर हुआ क्या इसका फंडा था? मैंने बिल्कुल बेसिक उठाया है और बिल्कुल आपको जो आपके लेवल का है वो मैंने बता दिया है, मतलब इससे ऊपर ही बता दिया आपके लेवल से, तो आपको ये क्लियर हो गया होगा इलेक्ट्रोप्लेटिंग का। इलेक्ट्रोप्लेटिंग की बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं कि ये हमें रस्टिंग से बचाता है, ज्वेलरी में मदद करता है, और जो वैसे प्रोडक्ट होते हैं, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट होते हैं, उनमें हेल्प करता है बनाने में, और क्या होता है भैया शाइनिंग में हेल्प करता है। बहुत सारे इसके आप बोल सकते हो कि यूजेस हैं, वो आप याद कर लेना है, वो हार्ड नहीं है, समझने की चीज़ें हैं, मतलब बेसिक चीज़ें हैं। सो आई होप आपको ये समझ आ गया होगा भैया इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या है। Electroplating chemical effect of electric current का ही पार्ट है, और इलेक्ट्रोप्लेटिंग कितनी ज़्यादा फास्ट होगी, कितना ज़्यादा तेज़ होगा, ये डिपेंड किसके ऊपर करेगा, ये डिपेंड करेगा इस बैटरी के ऊपर कि ये बैटरी कितनी पावरफुल है भैया। अगर ये बैटरी बहुत पावरफुल है तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग बहुत फास्ट हो जाएगी। बैटरी बहुत कमज़ोर सी है, दो तीन सेल लगे हुए हैं, कुछ नहीं होगा। वहीं पर दस सेल लगाए हुए हैं, बीस सेल लगाए हुए हैं, तगड़ी बैटरी है, तो वहाँ पर इलेक्ट्रोप्लेटिंग की प्रोसेस बहुत जल्दी जल्दी होगी। तो ये चीज़ भी आपको समझ आ गई होगी। सो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है इलेक्ट्रोप्लेटिंग का बेसिक प्रिंसिपल आपको समझा दिया है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करें। मुझे लगता है इस वीडियो की लेंथ जो है वो थर्टी मिनट से ऊपर चली गई है, बट कोई बात नहीं, आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा है, मुझे बहुत अच्छा लगा है। और मुझे कॉमेंट में बताना कि आपने इस वीडियो को लास्ट तक देखा है, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए गाइस, अब हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, आगे बढ़ते रहना। Take care, bye.